बोला आपने इस candlestick pattern का नाम कई बार सुना होगा, बट हो सकता है आपको अभी तक इसकी पावर और इसकी सिग्निफिकेंस के बारे में ना पता हो। मैं बात कर रहा हूँ मारूबुजू की। अब ये मारूबुजू आपको लग रहा होगा कैसे कैसे नाम है यार, बट ये जापानीज नाम है, है ना।
Right.
जैसे आपका शिनचैन नोहारा है ना, और और कौन कौन से होते हैं?
<laughs> डोरेमोन,
नहीं ठीक है, और उसके दोस्त
Shizuka.
तो सब पता है इसे।
<laughs>
<laughs> कहने का मतलब ये है, ये जापानीज नाम जब याद हो चुके हैं तो ये भी याद हो जाएंगे भाई अगर आप Stock Market में आ गए हैं तो।
Right, right, absolutely.
मेरा मतलब ये था कि चाहे नाम कैसे भी हो, है ना, आपको जियान सुनियो सब याद है, ये बचपन के कैरेक्टर्स हैं, बट बात ये है अब ये बड़े होने के कैरेक्टर्स हैं।
Right, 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 right.
खैर मारूबुजू का मतलब क्या होता है? मारूबुजू का मतलब होता है शेव्ड हेड, मतलब ऊपर कोई बाल नहीं है। आपको यहाँ पे कोई बाल दिख रहा है, कोई विक दिख रही है, है ना, कोई विक नहीं दिख रही।
नहीं सर,
तो बेसिकली मारूबुजू वो कैंडल होती है जिसके अंदर या तो विक ना हो या ना के बराबर हो।
ना के बराबर।
तो अगर बहुत छोटी सी विक है, बहुत छोटी सी शेडो है और बहुत बड़ी बॉडी है, तो बहुत बड़ी बॉडी का एक रोल है कि प्राइस ने एकदम से पावर दिखाई है, तो ये एक पावरफुल candlestick pattern हो जाता है।
राइट, राइट,
ये बुलिश भी हो सकता है, ये बेरिश भी हो सकता है। अगर प्राइस गिरता चला जा रहा है तो ये बेरिश है, प्राइस बढ़ता चला जा रहा है तो ये बुलिश है। बट अब इसका रोल और सिग्निफिकेंस को समझते हैं। सबसे पहले तो यहाँ पर देखते हैं जो मारूबुजू है, मैंने यहाँ पे तीन मारूबुजू लिखे हैं। तो एक ये है मारूबुजू फुल, फुल मतलब there is no shadow at all.
right sir,
But अगर कोई शेडो होती भी है तो बुलिश तब होगा जब ऊपर की तरफ है, है ना, बट इसे हम बोलेंगे मारूबुजू ओपन।
राइट, राइट, राइट,
और इसी तरीके से जो मारूबुजू ओपन है उसके अंदर बेरिश कैंडल के अंदर नीचे की तरफ शेडो होगी।
right sir,
और मारूबुजू जो क्लोज लिखा हुआ है इसके अंदर जो बुलिश होगा बट नीचे की तरफ थोड़ी सी शेडो हो सकती है and bearish में थोड़ी ऊपर की तरफ हो सकती है।
right, shadow
वेल, आपको याद रखना है कि भाई बड़ी कैंडल है, थोड़ी बहुत शेडो ऊपर नीचे की तरफ हो सकती है।
right,
दोनों साइड हो गई फिर हम उसे मारूबुजू नहीं बोलेंगे।
right sir,
One side we can understand कि प्राइस थोड़ा सा ऊपर गया था बट चलिए क्लोजिंग यहां तक आ गई। प्राइस नीचे तक गया था, बहुत नीचे तक गया था, बट चलो क्लोजिंग यहाँ तक आ गई, but we will still consider it to be a marubozu.
right sir,
तो यहां पर क्या है कि प्राइस थोड़ा सा नीचे भी गया था, तो इसलिए पावर थोड़ी सी कम है, इसलिए इसमें क्लोज आ गया।
right sir,
इसमें क्या प्राइस थोड़ा सा ऊपर भी गया था, otherwise open यहाँ पे हुआ, वो गिरता चला गया, क्लोज यहाँ पे आके बहुत शानदार है।
right, राइट,
तो ये आपको बस समझना जरूरी है, बट टेक्निकली इतना आपको जो मेन मुद्दे की बात है कि बड़ी कैंडल होनी चाहिए, पावर होनी चाहिए और शेडो ना के बराबर होनी चाहिए। चलिए इसे चार्ट पर देखते हैं। जब हम चार्ट पर देखते हैं तो हम क्या देखते हैं, प्राइस नीचे गिर रहा था और एक इंपॉर्टेंट यहाँ पर हमें दिख रहा है सपोर्ट जोन था। सपोर्ट जोन पर हमें दिखता है एक बुलिश मारूबुजू। अब देखिए थोड़ी सी ऊपर की तरफ हमें यहाँ पर क्या दिख रहा है, यहाँ पर हमें छोटी सी विक शेडो दिख रही है।
right,
तो ये क्या हो गया, marubozu open.
right sir,
okay, तो यहाँ पर हम इसके कंफर्मेशन के बाद देखते हैं कि प्राइस बहुत तेजी से ऊपर गया।
राइट,
तो ये मारूबुजू का रोल होता है और मारूबुजू को इसलिए Identify करना जरूरी होता है।
अब इसी तरीके से आ जाता है आपका यहाँ पर बेरिश मारूबुजू। तो यहाँ पर प्राइस नीचे गिर रहा था एंड देखते हैं हम एक पुल बैक के बाद यहाँ पर हमें दोबारा से क्या देखा, एक स्ट्रॉन्ग कैंडल दिखती है जिसमें कोई विक ही नहीं है।
Right sir.
एंड इसकी क्लोजिंग के बाद प्राइस नीचे की तरफ जाता है और फिर आपको यहाँ पर क्या दिख गया, हमने लास्ट वीडियो में बात करी थी Spinning top.
Spinning top.
Anyways, सो कहने का मतलब ये है कि आपको कैंडल्स को Identifire करना जरूरी है कि कैंडल्स क्या हैं, क्या काम कर रही हैं। अब एक बार चलते हैं हम चार्ट। तो अब हम आ गए निफ्टी के चार्ट पर। यहाँ पर देखिए बस चार्ट खोला ही है और आपके आंखों के सामने आपको क्या दिखता है, प्राइस नीचे से यहाँ पे एक पुल बैक आया, ये ऊपर गया और यहाँ पर you see a marubozu candle.
Right sir.
हमें सामने सामने देखिए, ये पाँच मिनट के टाइम फ्रेम पर देखिए बिल्कुल छोटी सी विक है ऊपर, सो ये ना के बराबर विक है।
राइट सर.
एंड इसके बाद हम देखते हैं कि प्राइस नीचे गया है।
राइट.
अब नीचे जाने के बाद अगेन ठीक है, यहाँ पर एक और candlestick pattern हम बात कर सकते हैं, but this is a marubozu candle here. Similarly आपको मारूबुजू कई बार दिख जाएंगी, ठीक है। अब जैसे ये कैंडल है, this is a marubozu candle, इसके अंदर देखिए थोड़ी सी विक नीचे की तरफ है, सो ये क्या हो गया, मारूबुजू क्लोज, अभी हमने देखा था।
राइट.
इसी तरीके से आप बड़े टाइम फ्रेम पर अगर इसे पकड़ते हैं तो उसके अंदर रोल और इंपॉर्टेंट हो जाता है, सिग्निफिकेंस बढ़ जाती है।
सिग्निफिकेंस बढ़ जाती है।
अब डेली टाइम फ्रेम पर अगर आपको मारूबुजू दिखती है, इसका मतलब क्या होता है कि भाई या तो सेलर या तो बायर बहुत ज़्यादा स्ट्रांग है। अब यहाँ पर ढूंढनी पड़ेगी हमें डेली टाइम फ्रेम पर थोड़ा सा। ऑलराइट, तो यहाँ पर आप देखते हैं निफ्टी के अंदर, अभी हम फ्यूचर्स पर थे, हमने निफ्टी का स्पॉट चार्ट देखा। अब आप यहाँ पर देखिए, ये आपका आ गया मारूबुजू।
Right sir.
अब मारूबुजू आप देखते हो कि यहाँ पर एक स्ट्रॉन्ग कैंडल बनती है और जिसमें बिल्कुल छोटी सी विक ऊपर की तरफ है।
राइट.
एंड ये क्या काम करती है, प्राइस आपका ऊपर जाता है। हम थोड़ा सा आगे देखते हैं, यहाँ पर अगेन आपको एक मारूबुजू टाइप की कैंडल दिखती है, प्राइस नीचे की तरफ दिखता है आपको।
राइट सर.
तो आप मारूबुजू को Identifire कर लेते हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, ठीक है। मारूबुजू इसे भी हम कह सकते हैं, इसमें विक है छोटी सी नीचे की तरफ, प्राइस नीचे की तरफ आता है। अभी हम रिसेंट डेज में देखते हैं, अगर हमें कहीं मारूबुजू दिखी तो रिसेंट डेज में चलते हैं हम थोड़ा सा आगे। ओके, तो ये देखिए, ये एक मुझे शानदार मारूबुजू यहाँ पर दिख रही है। तो if you see this candle here, है ना, ये मारूबुजू है, इसकी जस्ट नीचे छोटी सी विक है and price goes a little down.
Right, राइट सर, Sir मतलब विक बहुत ही छोटी होती है, बहुत ही नेग्लिजिबल होती है बॉडी कंपैरिजन में।
नेग्लिजिबल होती है, यस। तो इसी तरीके से आप अलग-अलग टाइम फ्रेम्स पर Identifire कर सकते हो। आप जिस भी टाइम फ्रेम पर ट्रेड कर रहे हो, अगर आपको एक मारूबुजू दिख जाती है, अब इसका फायदा पता है कब है, जब आप लाइव चार्ट देख रहे हो तो आप बनता हुआ देखोगे, अब तो बन गई, अब क्या है, अब इतनी सिग्निफिकेंस नहीं है।
राइट,
जब वो बन रही होती है, जैसे अब देखिए पंद्रह मिनट का चार्ट लगाया मैंने, अब पंद्रह मिनट के चार्ट पर कोई ऐसे देख रहा है और यहाँ पर उसे दिखता है यार अब ये मारूबुजू बन गई है।
राइट सर। राइट सर.
सो इसका मतलब क्या है कि यार यहाँ पर अगर हम इसके हाई का स्टॉप लॉस रखें एंड वी कैन सी कि प्राइस उसके बाद इस, इस प्राइस, इस लेवल से ऊपर नहीं गया है।
राइट, Right sir.
So this was a strong marubozu candle अगर हम पंद्रह मिनट के टाइम फ्रेम की बात करते हैं। और इसी तरीके से आप अलग-अलग टाइम फ्रेम्स पर Identifire कर सकते हो कि कहाँ पर कौन सा कैंडल बन रहा है। एक देखिए, एक मारूबुजू मुझे यहाँ पर भी दिख गई, यहाँ पर प्राइस सही चल रहा था बट एकदम से एक शार्प सेलिंग आती है and it is a kind of a marubozu candle.
Sir.
And then we can see the price is going down.
Right.
अब इसके अंदर एक वॉल्यूम का रोल इंपॉर्टेंट हो जाता है कि आप मारूबुजू को जब भी देखें, आप बस एक वॉल्यूम को साथ में देखें कि वॉल्यूम के साथ बन रहा है तो आपको और अच्छे रिजल्ट्स मिलते हैं।
Right. Right. Right sir.
सो आई होप आप लोगों को मारूबुजू का कॉन्सेप्ट समझ आ गया होगा।
सो सर, जो हमारी ऑडियंस देख रही है वो हमारे जनरली यंग लोग जो इन्वेस्टिंग स्टार्ट करना चाहते हैं, ट्रेडिंग स्टार्ट करना चाहते हैं, वो लोग हमें ज़्यादा देखते हैं।
हम्म। राइट, राइट,
तो सर आई, मैं ये ज-, अ, चाहता हूँ कि, और मैं जानता भी हूँ कि जो हमारी जनता में देख रही है सबके बॉयफ्रेंड्स होंगे, सबकी गर्लफ्रेंड्स होंगी,
सबकी होंगी। <laughs> अरे कमाल, कुछ लोगों की हो सकती है, ठीक है।
ठीक है। तो सर हम उसमें एक चीज़ देखते हैं कि, अ, इमोशंस कैसे गर्लफ्रेंड के जाने, बॉयफ्रेंड के जाने, वो बातें करके हमें समझ आ जाता है।
अच्छा,
बट जब हमें यू नो किसी स्टॉक में इन्वेस्ट करना होता है, हमें, अ, यू नो Stock Market को देखना होता है, इंडेक्सेस को देखना होता है, तो एकमात्र स्टॉक का चार्ट का इमोशन समझने का होता है सर कैंडल स्टिक। तो मतलब तात्पर्य ये है कि candlesticks are very important. Market का इमोशन समझने के लिए आपको कैंडल स्टिक स्टडी करना बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है, राइट सर?
तो मुझे इतना समझ आया कि किसी की गर्लफ्रेंड है नहीं है, बट जो गर्लफ्रेंड की बात कर रहा है उसकी हो सकती है। <laughs> बिल्कुल उन्होंने जो बोला कि यार ठीक है, आप, अ, गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड के आप इमोशंस को समझने की कोशिश करते हो, अगर आपको Stock Market में इमोशन समझना है, प्राइस के इमोशन समझना है, तो candlesticks are highly important and वो बिल्कुल रहेंगी भी।
राइट।
सो आई होप आपको इस वीडियो से काफ़ी वैल्यू मिली होगी। आप इस वीडियो को शेयर कर सकते हैं to spread the awareness. Finally अपना प्यार देने के लिए लाइक कर सकते हैं। कुछ सवाल है आप कमेंट्स में पूछ सकते हैं। अगर आप Stock Market में नए हैं तो आप फ्री में जाके अपना डीमेट अकाउंट खुलवा सकते हैं। आपको डीमेट अकाउंट का लिंक डिस्क्रिप्शन और पिन कमेंट में मिल जाएगा, जिससे आप Stock Market में इन्वेस्ट भी कर सकते हैं, ट्रेड भी कर सकते हैं। इनफैक्ट आप रेफर एंड अर्न करके भी पैसे कमा सकते हैं। तो जो ब्रोकर्स हैं कुछ अच्छे ऑफर्स दे रहे हैं, you can check out, links are in the description and pin comment. And हमने कुछ नए चैनल्स भी लॉन्च करे हैं जहाँ पे आप फ्री में जाकर Stock Market step by step सीख सकते हैं। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। So will see you in the next video. Till that time, you go self made and जय हिंद।
जय हिंद।